Hello everyone, welcome back to my channel आज हम किचन में कुछ पकाएंगी नहीं बलकि कुछ ऐसे foods बताएंगी जो हमारे सेरी में poison का काम करती है अपनी रोजबरा की लाइफ में हम ऐसे बहुत सी खाने पीने की चीज़े इस्तमाल करते हैं इन में से कुछ हमारे लिए healthy होती है वहीं कुछ हमारे लिए नुकसान दायक होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ खाने पीने की चीज़े हमारे लिए toxic हो सकती है यानि जहरेली हो सकती है और किसी किसी case में मौत का कारण भी बन सकती है तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ पांच ऐसी खाने पीने की चीज़े जो टॉक्सिक हैं जहरीली हैं और इने खाने से हर कीमत पर आपको बचना चाहिए तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ जिससे आपको बचना चाहिए वो है ग्रीन पेटेटो यानि की हरा आलू दोस्तों जो हरे आलू होते हैं आपने देखा होगा या तो को पूरे ही हरे होते हैं या उनको कोई पाठ हरा होता है जो पाठ हरा होता है उसमें दो चीजे पाई जाते हैं एक होता है chlorophyll जो की एक pigment होता है जोसे हरा बना देता है दूसरी चीज होती है Solyneze chlorophyll तो हामफल नहीं होता है आप उसे खा भी सकते हैं लेकिन solenis जो है वो निरो टॉक्सिक होता है और जो हमाई लिए जहर का काम करता है तो अगर आप ऐसा आलू ले ले जो पूरी तरह से हरा हो तो उसे फेक देना चाहिए या तो किसी आलू का कोई पाठ हरा होता है तो उस हरे पाठ को काट कर फेक देना चाहिए तो ग्रीन पेटेटो से हर कीमत पर आपको बचना चाहिए उसका इस्तमाल नहीं करना चाहिए दूसरी चीज है नर्टमेक यानि कि जैफल जिसका इस्तमाल आपको नहीं करना चाहिए वो भी हमाई लिए टॉक्सिक हो सकती है जैफल का अगर हम डबल लोज ले लेते हैं तो इसकी वज़े से भी हल्थ प्राब्लम हो सकती है जैसे कि चक्कर आना नोजिया और वॉमिंटिंग जैसे प्राब्लम हो सकती है तो अगर आप इससे कुछ मैटसिंस की रूप में इस्तमाल कर रहे हैं या घरेलू नुस्खे के रूप में इस्तमाल कर रहे हैं तो ध्यान दीजिए कि इसकी ओवर्डोज ना हो जाए तीसरी चीज जो आपके लिए टॉक्सिक हो सकती है और इसे भी खाने से आपको बचना चाहिए वो है बिटर आम्ड यानि की कड़वे बदम मार्केट में दो तरह के बदा मिलते हैं एक होते हैं स्वीट आम्ड और दूसरे होते हैं बिटर आम्ड आम तोर पे जो मार्केट में मिलते हैं वह स्वीट आम्ड ही होते हैं जो पूरी तरह से सेफ होते हैं लेकिन कभी कभी इन स्वीट आमंड्स के साथ बिटर आमंड्स भी मिक्स कर दिये जाते हैं और बिटर आमंड्स के अंदर टॉक्सिक सब्स्टांस पाया जाता है जिसे कहते हाइड्रोजन साइनाइड और साइनाइड दुनिया के सबसे खतरनाक वैसन होता है इसलिए हमें इसे खाने से बचना चाहिए और कोई भी कड़वा बदामोतों से फेक देना चाहिए चौती चीज जिसे आपको खाने से बचना चाहिए वो है अंडर कुक्ड रेड किड्नी बीन्स यानि कि ऐसी राजमा जो पूरी तरह से पकी नहीं हो राजमा में लेक्टिंग टॉक्सिक होता है जो राजमा के पूरी तरह से पकने के बाद खत्म हो जाता है लेकिन किसी कारण से राजमा अगर पूरी तरह से पकने ही पाता और उसे हम कच्छा ही खार लेते हैं तो वो हमाई सरी के लिए आनिकारक हो सकता है तो राजमा खाने से पहले आप सबसे पहले उसे 4 पक घंटे के लिए पाने में भिगो दी ही और फिर तेज आज पर उसे अच्छे से पका कर तब खाईए पका हुआ राजमा हमाई सरे के लिए हानिकारक नहीं होता है पांच भी बहुत चीज है जिससे आपको बचना चाहिए वो है ब्राउन राइस दोस्तो आपको ये जानकर हरानी होगी कि ब्राउन राइस भी हमारे स्वास्त के लिए हानिकारक हो सकते हैं लेकिन इसका गलत तरीके से फ्रियोग करने पर ही हमारे स्वास्त के लिए आनिका रखो सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको इससे कुछ सिखने को मिला होगा अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो मेरी चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करने ना भूले थैंक्स वर वाचिंग